किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। किसान साथियों, इस वीडियो में हम moong ki kheti के बारे में बात करेंगे। अधिकतर क्षेत्रों में मूंग की खेती गर्मी के मौसम में भी किसान भाई करते हैं। मूंग की खेती से 60 से 70 दिन के मध्य अच्छा मुनाफा किसान भाई कमा सकते हैं। इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि मूंग की फसल में पहला खाद हमें कौन सा देना चाहिए, किन किन चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, पहला खाद हम जब भी दे रहे हैं तो किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए और किस प्रकार से हम मूंग के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक और अपने किसान साथियों के साथ शेयर भी अवश्य कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, मूंग की जो फसल होती है वो 60 से 70 दिन के मध्य पूरी तरह से पककर तैयार हो जाती है, इसलिए आपको जो पहला खाद है वो भी समय पर देना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं कि मूंग की फसल में पहला खाद कब देना चाहिए। मूंग की बुआई के बाद जब आपकी फसल 20-25 दिन के आसपास की होती है, इस समय पर पानी लगाने से पहले ही आपको पहली खाद का प्रयोग कर लेना चाहिए। इस समय पर फसल की बढ़वार का समय होता है, वानस्पतिक विकास का समय होता है, पौधे की ग्रोथ का समय होता है। अगर इस समय पर हम खादों का प्रयोग करेंगे तो पौधे की ग्रोथ बढ़ेगी, फल फूल अधिक आएंगे, पौधे में फुटाव और शाखाएं भी अधिक बनेगी। मूंग में खादों का प्रयोग करने से पहले खेत से खरपतवारों को कंट्रोल कर ले, क्योंकि खरपतवार रहेंगे तो आप जो भी खाद देंगे वो पौधे को पूरी तरह से नहीं मिलेगा और उसका रिजल्ट हमें अच्छा नहीं मिल पाएगा। इसके अलावा खरपतवार नियंत्रण के बाद आप मूंग में पहली खाद दे सकते हैं। पहली खाद के रूप में पहली चीज़ लेना है यूरिया। यूरिया एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने का काम करता है। प्रति एकड़ 20 किलोग्राम के आसपास आपको यूरिया लेना है। यूरिया के साथ ही आप सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि उड़द एक दलहनी फसल है, जिस कारण आप सल्फर का प्रयोग भी कर सकते हैं। सल्फर 90% का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप सल्फर का प्रयोग नहीं करना चाहते तो इसके साथ आप सागरिका दानेदार का प्रयोग कर सकते हैं, प्रति एकड़ 5 से 8 किलोग्राम की दर से। इन दोनों में से किसी एक खाद का प्रयोग आपको यूरिया के साथ करना है। जड़ों के पास इन खादों का प्रयोग कर आप सिंचाई कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे आपकी मूंग की फसल एकदम हरी भरी हो जाएगी, पौधे का विकास अच्छे से होगा, पौधा हरा भरा बना रहेगा, पत्तों का फैलाव अच्छे से होगा, शाखाएं अधिक आएगी और फल फूल भी अधिक संख्या में बनेंगे। किसान भाइयों, पहली खाद के रूप में अगर आप इन चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो शुरुआत से ही आपकी फसल में पोषक तत्वों की कमी नहीं रहेगी, जिससे अंत में जब फल और फलियां आएगी उस समय पर हमारा जो पौधा है वो एकदम स्वस्थ रहेगा, पोषक तत्वों से भरपूर रहेगा, तो फल फूल अधिक संख्या में आएंगे, जिससे हमारे उत्पादन में काफ़ी बढ़ोतरी होगी। अगर आपने moong ki kheti कर रखी है तो पहली खाद के रूप में आप इन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं। जानकारी यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।